International Indian Film Academy Award यानी कि iifa का नाइनटीन्थ एडिशन बैंकॉक में शुरू हो गया है। बाईस जून से चौबीस जून तक चलने वाले इस इवेंट में award function ceremony last day यानी कि चौबीस जून को की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस फंक्शन में बीस साल के बाद आप रेखा को स्टेज पर परफॉर्म करते देखने वाले हैं। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि श्रीदेवी को मॉम फिल्म के लिए लीड रोल में सबसे बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेट भी किया गया है। इसके अलावा चलिए आपको बताते हैं iifa award से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें। ईयर नाइनटीन नाइंटी एट में रेखा ने अपनी परफॉर्मेंस दी थी, उसके बाद से उन्होंने किसी भी iifa award में कोई परफॉर्मेंस नहीं दी। बीस साल पहले इकतीस जनवरी नाइनटीन नाइंटी एट को forty third film fair awards में आखिरी बार रेखा स्टेज पर परफॉर्म करती नजर आई थी और उस वक्त उन्होंने ये क्या शहर है दोस्तों, इन आंखों की मस्ती, सलाम इश्क और दिल चीज़ क्या है जैसे गानों पर डांस करके अपनी ऑडियंस को एंटरटेन किया था। तो वहीं बाईस जून को शुरू होने वाले इस इवेंट में पहले दिन म्यूजिकल नाइट शो रखा गया है, जिसे आयुष्मान खुराना और कार्तिक आर्यन होस्ट करने वाले हैं। और इस साल आई सोनू के टीटू की स्वीटी की एक्ट्रेस नुसरत बरूचा भी आपको परफॉर्म करती नजर आएंगी। तो वहीं आपको बता दें कि इससे पहले साल दो हज़ार आठ में iifa awards भी बैंकॉक में ही हुआ था और उस साल शाहरुख खान की चक दे इंडिया को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था और इस बार एक्टर अनुपम खेर को स्पेशल अवार्ड दिया जाएगा। तो वहीं पहली बार iifa award चौबीस जून साल दो हज़ार लंदन में ऑर्गेनाइज हुआ था और इसमें हम दिल दे चुके सनम फिल्म को बेस्ट अवार्ड से नवाजा गया था। तो वहीं इस बार iifa की थीम प्लास्टिक बैन पर रखी गई है। जी हाँ, बीट प्लास्टिक पोल्यूशन कैंप के तहत इस बार iifa में ये थीम रखी गई है। यू एन के गुडविल एम्बेसडर दिया मिर्जा भी इस इवेंट में इसी मैसेज को लेकर आपको सपोर्ट करती नजर आएंगी। Next nine life news room की रिपोर्ट।